नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजयाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो नलिफपुर चिंपत की विकास खंड तालवे हट की ग्राम पंचायत धमकना की ग्राम प्रधान धमकना पर प्रधान मंद्री आवास योजना, सोचाले योजना व मंद्रेगा कार्ट बनवाने के नाम पर अवैत वसूली का आरूप लगाया तालवे हट विकास खंड की सबसे छोटी ग्राम पंचायत धमकना में अवास प्लस की सूचना में अधार कार्ट की फेडिंग के लिए निधन एवं गरीब परिवार से सरकारी आवास देने के नाम पर ग्राम प्रधान धमकना के नुमाईन दो द्वारा 5,000 से 6,000 रुपर प्रति लाभारती से वसूली की जा रही है डियम साहब से शिकायत के बार भी जिम्मेदार बेख़बर हैं आपको बताते चले विकास खंड तालवेहर के ग्राम पंचायत धंकना में प्रधानमंत्री आवास के साथ नहीं दिया जाता सोचाल ववस्था का लाब उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितनात ने चतावनी देते हुवे कहा था कि प्रधानमंत्री आवास योजना में भष्टाचार या धनों गाहे की शिकायत मिली तो कोई पकसा नहीं जाएगा श्रियम योगी ने कहा था कि इस योजना के तहिद प्रदेस में लाखों गरेबों को लाख मिलेगा उन्होंने ग्राम परदान और अधिकारियों को आधा करते हुए उन्हें सत्रकित्ता परदात में की सना भी दे थी लेकिन धंकना ग्राम पंचयत में प्रधान मंत्री आवास योजना प्रवासी मजदूरों के मंडरे काट सौचाले योजना के नाम पर ग्राम प्रधान पर वैद वसूली का मामला सामने आया है ग्राम पंचयत धंकना के नाभारतियों ने प्रधान मंत्री आवास योजना स्वस्त भारत मिशन सौचाले दिलाने के एवस में ग्राम प्रधान पर वैद वसूली कारूप लगाते हुए बताया कि प्रधान धंकना 5000 रुपए आवास देने पर 2000 रुपए सोचाले देने पर 1000 रुपए से लेकर 5000 रुपए तक आवास 145 रुपए तक आवास नाम फेडिंग करवाने पर वा प्रवासी मदूरों के मदूरी कार्ट बनवाने पर लिया जाता है ग्रामीरों ने बताया इसके पूर्व कई बार उचादिकारियों से भी शिकायत की जा चुकी है लेकिन अभी तक ना तो ग्राम पंचायत की जाज हुई है और ना ही प्रधान पर कोई कारवाही हुई है अब देखना या होगा कि इस बार भी कोई कारवाही होती है या मामने को फिर से थंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा इन पिरो रिपोर्ट आई पियन प्रधान का नाम क्या है कितने पांच और पे ले रहे हैं आपका लेना है उनको एक और मांग रहे है बना काम रोग देंगे कहते हैं अच्छा जब पैसे दोगे जब आपका काम चालू होगा जब दर है जब दर है जब पैसा घर है है नहीं आपका लेंटर करें बसा जो था याद हो सामा ठीक